हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये पीजीटी नागरिक शास्त्र का भाग 113 है। तो अगर आप टीजीटी, पीजीटी, ltgrade और जीआईसी की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, इस वीडियो में 15 क्वेश्चन है, तो आप पेन और कॉपी लेकर बैठिए, 11 से लेकर 25 तक नंबरिंग कर लीजिए और देखिए आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हो उसको आप नोट कर लीजिएगा, जो आपको नहीं आ रहा है, जो आता है तो उसको छोड़ दीजिएगा, जो नहीं आ रहा है उसको आप नोट में एक नोटबुक बना लीजिए, उसमें आप नोट करते चलिए कि कौन सा क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है। तो सीरियस है तो इस तरह तैयारी करिए, अन्यथा तैयारी नहीं हो पाएगी। दोस्तों, पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सकारात्मक उदारवाद निकट है। सकारात्मक उदारवाद किसके निकट है ये बताना है आपको। ऑप्शन एक है लोकतांत्रिक समाजवाद के, राष्ट्रीय समाजवाद के, श्रेणी समाजवाद के, संशोधनवादी समाजवाद के। तो किसके निकट है आपका सकारात्मक उदारवाद? आंसर हो जाएगा दोस्तों एक, लोकतांत्रिक समाजवाद के निकटस्थ है। निकटतम है सकारात्मक उदारवाद के निकटतम कौन सा है? तो वह है लोकतांत्रिक समाजवाद। ठीक है, अगला है 12 नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन उदारवाद का तत्व नहीं है? निम्नांकित में से कौन उदारवाद का तत्व नहीं है ये बताना है। ऑप्शन एक है समाजवाद का समाजवादी ढांचा, ऑप्शन दो है स्वतंत्रता, ऑप्शन तीन है मुक्त व्यापार, ऑप्शन चार है स्वतंत्र बाजार अर्थव्यवस्था। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका जो उदारवाद का तत्व नहीं है तो वो आपका हो जाएगा एक नंबर ठीक। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? एक सही हो जाएगा। समाज का समाजवादी ढांचा जो है वो उदारवाद का तत्व नहीं है। बाकी के उदारवाद में क्या होता है? स्वतंत्रता होता है, मुक्त व्यापार करने की आज़ादी होती है और जो बाजार होता है वह स्वतंत्र होता है। तो ऑप्शन एक आपका सही है। आगे देखते हैं 13 नंबर क्वेश्चन, राज्य के बारे में यांत्रिक दृष्टिकोण उत्तरदायी है। राज्य के बारे में यांत्रिक दृष्टिकोण उत्तरदायी है। ऑप्शन एक आदर्शवाद के विकास के लिए, ऑप्शन दो उदारवाद के विकास के लिए, ऑप्शन तीन है मार्क्सवाद के विकास के लिए, ऑप्शन फोर है समाजवाद के विकास के लिए। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों दो। ठीक है, टू वाला आंसर हो जाएगा उदारवाद के विकास के लिए। राज्य के बारे में यांत्रिक दृष्टिकोण उत्तरदायी है, तो आंसर हो जाएगा उदारवाद के विकास के लिए। आगे देखते हैं 14 नंबर क्वेश्चन, कौन सिद्धांत राज्य के रात्रि पहरेदार की भूमिका का समर्थन करता है? कौन सिद्धांत राज्य के रात्रि के पहरेदार की भूमिका का समर्थन करता है? ऑप्शन एक है कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत, उदारवादी राज्य का सिद्धांत, समाजवादी राज्य का सिद्धांत, आदर्शवादी सिद्धांत। तो कौन सा हो जाएगा दोस्तों? आपका चौदह का दो सही हो जाएगा। ठीक है, उदारवादी सिद्धांत। तो उदारवादी सिद्धांत राज्य के रात्रि के पहरे की भूमिका का समर्थन करता है। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर, आधुनिक तानाशाही ने जन्म दिया है, निम्न में से सही कथन चुनिए। आधुनिक तानाशाही जन्म दिया है, किसको जन्म दिया है? निम्नलिखित में से जो कथन है उनको आपको चुनना है। ऑप्शन एक है सर्वसत्तावादी राज्य को, सामूहिक नेतृत्व को, बहुमत के शासन को, मूल आधारित समाज को। तो किसको उसने जन्म दिया है? आधुनिक तानाशाही ने जन्म दिया है। तो किसको जन्म दिया है दोस्तों? तो इससे आपका कहीं ना कहीं सर्वसत्तावादी राज्य की स्थापना हुई, तो इसको जन्म दिया। आप ऐसा देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा जर्मनी और इटली दोनों में। वहाँ पे एक तरफ जहाँ मुसोलिनी था, एक तरफ हिटलर था। ठीक है, हिटलर जो था जर्मनी से था, मुसोलिनी आपका आ जाएगा इटली से। इनको आप याद रखेंगे। आधुनिक समय में बल सिद्धांत के वरिष्ठ समर्थक हैं। आधुनिक समय में बल सिद्धांत के बलिष्ठ समर्थक थे, कौन थे ये बताना है। Lenin, Hitler, Winston Churchill, Mahatma Gandhi. तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दो, हिटलर। आधुनिक समय में कौन सिद्धांत? तो बल सिद्धांत के बलिष्ठ समर्थक मतलब महत्वपूर्ण समर्थक कौन थे? तो वह थे हिटलर। हिटलर बल को ज़्यादा महत्व देता था, जो जर्मनी से था, और इसके ही दल का नाम नाजी दल था। नाजी दल का संस्थापक है हिटलर, और मुसोलिनी जो है वो फांसीवादी दल का संस्थापक था। या फांसीवाद विचारधारा भी पूछा जाएगा या नाजीवाद विचारधारा, तब भी दोनों हो जाएंगे, एक ही चीज़ है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। अगर पूछा जाए कि मार्क्स जो है आपका हिटलर तो नाजीवादी विचारधारा से समर्थित था या नाजी पार्टी भी कह सकते हैं, तो उसी से उसका समर्थन था। और इटली का आएगा, इटली का मुसोलिनी था, उसने फांसीवाद या फासिज्म को जन्म दिया या प्रवर्तक था, ये भी कहा जा सकता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी विशेषता फांसीवाद में पाई जाती है? निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता फांसीवाद में पाई जाती है? प्रजातंत्र का विरोध, राज्य को साधन मानना, समाज का पोषक, अंतर्राष्ट्रीय शांति का अग्रदूत। तो दोस्तों आपको मालूम है जो फांसीवाद है उग्र है, निरंकुश है, तो इसको ध्यान में ही कर कर आप आंसर देंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रजातंत्र का विरोध। हमेशा जो फांसीवाद है वो प्रजातंत्र का विरोध करता था, वो निरंकुश शासन था, इसलिए प्रजातंत्र का तो वो समर्थन करेगा नहीं। ठीक है, तो ऑप्शन आपका एक सही हो जाएगा।
आगे देखिए, फांसीवादियों के अनुसार जनतंत्र का फांसीवादियों के अनुसार जनतंत्र का सर्वाधिक वास्तविक रूप से रूप निम्न में से किसके द्वारा चलाई जाने वाली सरकार में पाई जाती है, पाया जाता है? क्वेश्चन एक बार दोबारा सुन लीजिए। फांसी फांसीवादियों के अनुसार जनतंत्र का सर्वाधिक वास्तविक रूप निम्न में से किसके द्वारा चलाई जाने वाली सरकार में पाया जाता है? ऑप्शन एक है अभिजात वर्ग, ऑप्शन दो है जंगखोर, ऑप्शन थ्री है जनतंत्रवादी, ऑप्शन फोर है अराजकतावादी। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अट्ठारह का आंसर एक हो जाएगा अभिजात वर्ग। अट्ठारह का आंसर क्या हो जाएगा? अभिजात वर्ग में पाया जाता है, सरकार चलाने वाली जो है यही इसको पाया जाता है। ठीक है, फांसीवादी के अनुसार जनतंत्र का सर्वाधिक वास्तविक रूप में निम्न में से किसके द्वारा चलाई जाने वाली सरकारों में पाया जाता है? तो वो पाया जाता है अभिजात वर्ग में। ये आपका आंसर एक सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, फासिज्म शब्द किस भाषा से लिया गया है? फासिज्म किस भाषा से लिया गया है ये आपको बताना है। अंग्रेजी से, फ्रेंच से, लैटिन से, ग्रीक से। तो उन्नीस का आंसर हो जाएगा दोस्तों तीन, लैटिन से। फासिज्म शब्द किस भाषा से लिया गया है? तो वो हो जाएगा लैटिन। बीस नंबर क्वेश्चन, किसने कहा आदमी के लिए युद्ध वही है जो औरत के लिए मातृत्व? ये क्वेश्चन कई बार करा चुके हैं, ये दोबारा आ गया है, तो आप इसका आंसर जरूर बताइए। किसने कहा आदमी के लिए युद्ध वही है जो औरत के लिए मातृत्व? अगर इसका आंसर आप जानते हैं दोस्त तो आप इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसका आंसर हम नहीं बता रहे हैं बीस का। अगर आप लोग वीडियो को देख रहे हैं और इसका आंसर हम करा चुके हैं, अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए, सभी लोग बताइए अगर आप जानते हैं तो। आगे चलते हैं, इक्कीस नंबर देखते हैं। निम्न में से किस एक को आधुनिक लोकतंत्र में अदृश्य साम्राज्य कहा जाता है? निम्न में से किस एक को आधुनिक लोकतंत्र में अदृश्य साम्राज्य कहा जाता है? तो आपको बताना है। यहाँ पे चार ऑप्शन है। पहला है राजनीतिक दल, दूसरा है दबाव समूह, तीसरा है जनसंचार माध्यम, चौथा है समाचार पत्र। इसको भी हम करा चुके हैं वीडियो में, अगर नहीं भी कराए हैं तो क्या इसको इसका आंसर आपको मालूम है? अगर मालूम है तो इसका कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दीजिए। आगे चलते हैं, आप कमेंट बॉक्स में दीजिए आंसर, देखते हैं आप लोग कर पा रहे हैं नहीं। आसान क्वेश्चन को ही छोड़ रहे हैं, ठीक है। निम्न में से कौन प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का एक लक्षण नहीं? निम्न में से कौन प्रजातंत्र प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का एक लक्षण नहीं है, ये आपको बताना है। ऑप्शन एक है लोकमत, ऑप्शन जो दो है जनमत संग्रह, ऑप्शन तीन है आरंभन, ऑप्शन चार है अनुपातिक प्रतिनिधित्व। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? बाईस का ये इसका आंसर जो हो जाएगा आपको तो फोर हो जाएगा। ठीक है, हम चाहते थे ए भी छोड़ दें, लेकिन इसको करा दे रहे हैं कि ए फोर हो जाएगा। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का लक्षण नहीं है तो वो अनुपातिक प्रतिनिधित्व का जो चुनाव होता है वो राष्ट्रपति का चुनाव होता है या उपराष्ट्रपति का चुनाव। तो इस चुनाव में अप्रत्यक्ष चुनाव माना जाता है। जो राष्ट्रपति या जो उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है वो प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा होता है, जबकि ये तीनों के क्या है, ये प्रत्यक्ष निर्वाचन के क्या है, तत्व है या लक्षण है। तो इनको आप याद रखेंगे। आगे चलते हैं। उदारवाद लोकतंत्र का सबसे विशिष्ट लक्षण है कि उदारवाद, उदार लोकतंत्र का सबसे विशिष्ट लक्षण क्या है ये बताना है। यह गुण की जगह संख्या पर अधिक बल देता है। यह सभी व्यक्तियों के मतों को समान मानता है। यह शासक शासनकर्ता कुलीन तंत्र द्वारा जनता के शोषण के खड़े को न्यूनतम बताता है। यह बहुमत की राय पर निर्भर रहता है। तो तेईस का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तीन सही हो जाएगा। ठीक है, तेईस का क्या हो जाएगा? तीन सही हो जाएगा। उदार लोकतंत्र का सबसे विशिष्ट लक्षण है कि यह शासक शासनकर्ता कुलीन तंत्र द्वारा जनता के शोषण के खतरे को न्यूनतम बनाता है। ऑप्शन तीन सही है। चौबीस का आंसर, चौबीस का आंसर है शक्ति बंदूक की नली से निकली है। यह कथन किसका है? शक्ति बंदूक की नली से निकली है, यह कथन किसका है? तिलक का, लेनिन का, भगत सिंह का, माओ त्से तुंग का। तो चौबीस का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब आप लोग का पेपर ही हो रहा है, जो लोग हैं अगर आप सीरियस हैं, जितने क्वेश्चन नहीं बता रहे हैं इसका आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर करिए, क्योंकि इसका आंसर आप लोग करेंगे तो हमको मालूम चलेगा कि आप पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, कि बस इसी तरह चल रहा है। ठीक है, ऑप्शन चौबीस का भी करिए। पच्चीस और आखिरी क्वेश्चन, पूंजीवाद के सागर के बीच का समाजवादी द्वीप सारे संसार के सर्वहारा वर्ग के क्रांतिकारी आंदोलन के लिए एक प्रकाश पुंज का कार्य करेगा। यह कथन किसका है? ये बहुत इंपॉर्टेंट कथन है, इसका आंसर आप लोग जरूर दीजिएगा, लेकिन आप लोग मत दीजिए, इसका आंसर हम बता देते हैं। इसका आंसर हो जाएगा लेनिन। ठीक है, पूंजीवाद के सागर के बीच का समाजवादी द्वीप सारे संसार के सर्वहा सर्वहारा वर्ग के क्रांतिकारी आंदोलन के लिए एक प्रकाश पुंज का कार्य करेगा। यह कथन किसका है? तो यह कथन है लेनिन का, इसको आप याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स यह पच्चीस, ये जो पंद्रह क्वेश्चन थे यहीं समाप्त होते हैं। तो दोस्त हम आप लोगों से यही उम्मीद करते हैं, अगर आप वीडियो के अंत तक आ गए हैं तो आप तीनों क्वेश्चन का आंसर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आ भी रहा है या नहीं, आप खोज कर बताइएगा, मन जैसे हो आप कर कर बताइएगा, ज़रूर करिएगा, ये आप लोगों से निवेदन है। ठीक है, तो सभी लोग अगर वीडियो के अंत तक आप आ गए हैं तो आप हमारे लिए बहुत ही स्पेशल है, बहुत ही खास है फ्रेंड्स, इसलिए आप लोगों को तहे दिल से शुक्रिया। नमस्कार।